कि आप मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दीजिए और आकर सपोर्ट कीजिए। मैं सलाह दे रहा हूं, बुला नहीं रहे हैं, सलाह दे रहा हूं, विचार करना उनका काम है। और अगर पाप को धुलवाना है तो तेजस्वी प्रसाद यादव को सपोर्ट करके मुख्यमंत्री बनाना है। और यहाँ जिसको भी ये पोस्टिंग कर रहे हैं वो पैसा लेकर पोस्टिंग हो रहा है, रिश्वत देकर पोस्टिंग में वो जा रहे हैं। तो वो कहीं सोना लुटवा रहे हैं, कहीं चांदी लुटवा रहे हैं, कहीं हत्या करवा रहे हैं, कभी कहीं किसी के घर में डकैती करवा रहे हैं। और ये पुलिस अगर जिस दिन चाह ले उस दिन bihar में कहीं कोई अपराध नहीं होगा।
नमस्कार, मेरा नाम कुमार गौतम है और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar की ताज़ा सियासत पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त RJD विधायक और मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र जी हैं। भाई वीरेंद्र जी, News4Nation में पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपको।
आपको भी News4Nation को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। और साल का अंतिम चल रहा है 2020 का, आने वाले 2021 के लिए मैं इस चैनल को बहुत बहुत शुभकामना, धन्यवाद देना चाहता हूं।
जी। हम्म, बिल्कुल, लेकिन इस साल आप सत्ता में आने से पिछड़ गए। सरकार अभी जो चल रही है उसके ऊपर अब गंभीर आरोप लग रहे हैं अपराध को लेकर के। मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार क्राइम पे क्राइम मीटिंग कर रहे हैं। क्या लगता है कहाँ चूक हो रही है सरकार से?
देखिए, अगर भावना ठीक हो तो काम अच्छा होगा, भावना ठीक नहीं है और केवल दिखावे के लिए मीटिंग हो रही है। जनता के गाढ़ी कमाई का पैसा केवल ये सरकार लुटवा रही है। नहीं, सवाल है कि क्राइम मीटिंग करने से कुछ नहीं होता है, भावना ठीक होनी चाहिए और कार्य करने की जो प्रणाली है और जो आरसीपी टैक्स वसूली होता है उसको अगर त्यागेगा लोग तो क्राइम पर कंट्रोल हो जाएगा। पैसा भी लीजिएगा, क्राइम पर भी कंट्रोल कराइएगा तो संभव नहीं है। और पैसा लेकर ट्रांसफ़र पोस्टिंग कीजिएगा, गलत लोग को पोस्टिंग करते रहिएगा और अच्छे लोगों को सीआईडी में रखिएगा तो क्राइम तो होगा ही। इसलिए भावना ठीक होनी चाहिए और कार्य करने की जो प्रणाली है उसमें बदलाव करना चाहिए माननीय मुख्यमंत्री जी को। और माननीय मुख्यमंत्री अभी दबाव में काम कर रहे हैं, ये सबको मालूम है कि बीजेपी वाले इनको बौना बना कर रखा है और ऐसे जाल में इनको फंसा लिया है, ये जाल से निकलने को नहीं है। लेकिन मैं कहूँगा कि आप चौहत्तर आंदोलन के नेता हैं, आप लालू यादव के सानिध्य में काम कर चुके हैं, आप जाल से निकलिए और आइए और महागठबंधन को सपोर्ट कीजिए और तेजस्वी प्रसाद यादव जो नौजवान हैं उनको मुख्यमंत्री बनाइए, तब आपका पाप थोड़ा सा ढूलेगा, नहीं तो पाप जो चढ़ा है वो पाप में आप बर्बाद हो जाइएगा।
तो आप बुला भी रहे हैं, कह रहे हैं कि तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाइए, तो फिर वो आके करेंगे क्या?
मैं मैं सलाह दे रहा हूं ना उनको कि आप मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दीजिए और आकर सपोर्ट कीजिए। मैं सलाह दे रहा हूँ, बुला नहीं रहे हैं, सलाह दे रहा हूँ, विचार करना उनका काम है। और अगर पाप को धुलवाना है तो तेजस्वी प्रसाद यादव को सपोर्ट करके मुख्यमंत्री बनाना है।
चलिए, आप सलाह दे रहे हैं, ये भी तो हो सकता है कि आप उनको मुख्यमंत्री बना दीजिए, तेजस्वी जी को उप मुख्यमंत्री ही रहने दीजिए।
मैंडेट मिला है तेजस्वी प्रसाद यादव के नाम पे मुख्यमंत्री का, ये तो इकहत्तर से तैंतालीस हो गए, तो इनको कहाँ मैंडेट मिला कि मुख्यमंत्री पद के इनको बना दें हम लोग। इकहत्तर से जो व्यक्ति तैंतालीस पर चला जाए और हम जितना थे उतना ही हैं, और हमारे साथ क्या हुआ है, गिनती में कितना गड़बड़ियाँ हुई है, ये सभी आप जानते हैं कि 25 क्षेत्रों में हमारे साथ अन्याय हुआ है। अगर वो पच्चीसों के साथ अन्याय न्याय अगर होता तो हमारी सरकार बनती और तेजस्वी प्रसाद यादव मुख्यमंत्री होते और bihar जो चाहता चाहती है वो हो जाता। और bihar के नौजवान काफ़ी नाराज़ और ये मर्माहत हैं कि मुख्यमंत्री हम तेजस्वी प्रसाद यादव को नहीं बना सके।
अच्छा, दरभंगा में भी आपने देखा कि लगन के मौके पर अपराधी जो है काफ़ी एक्टिव है, करोड़ों करोड़ का सोना ले जाते हैं।
नहीं, सवाल
यहाँ आप देखिए कि आपके नौबतपुर में व्यवसायी भाइयों का अभी तक कोई सुराग नहीं मिल पाता है।
नहीं, ये सारे जगहों में हमने कहा कि bihar में अपराध पर लगाम नहीं लग पा रहा है और यहाँ जिसको भी ये पोस्टिंग कर रहे हैं वो पैसा लेकर पोस्टिंग हो रहा है, रिश्वत देकर पोस्टिंग में वो जा रहे हैं, तो वो कहीं सोना लुटवा रहे हैं, कहीं चांदी लुटवा रहे हैं, कहीं हत्या करवा रहे हैं, कभी कहीं किसी के घर में डकैती करवा रहे हैं। और ये पुलिस अगर जिस दिन चाह ले उस दिन bihar में कहीं कोई अपराध नहीं होगा, कहीं न कहीं मिली भगत है और सरकार के भी जो सफ़ेद पोश हैं उनकी मदद में रहते हैं। इसलिए मैं सरकार से कहूँगा कि अपने सफ़ेद पोशों पर अंकुश लगावें और ये पुलिस पदाधिकारियों को लगाम लगावें।